नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आप सबकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है nvs Exam की? दोस्तों अच्छा से प्रिपरेशन करते रहिए, आप अपना हंड्रेड परसेंट दें, जिससे आपका एक बेहतरीन तैयारी हो पाएगा और आप इस nvs के वैकेंसी में अपना एक सीट पक्का कर पाएंगे और आपका गवर्नमेंट जॉब पाने का सपना पूरा होगा और आप इस भीड़ भाड़ से थोड़ा अलग होंगे। ओके दोस्तों, आपके इस NVS Non Teaching Exam के लिए हमने कंप्यूटर का और हिंदी का ऑलरेडी क्लास स्टार्ट कर दिया है। हिंदी और कंप्यूटर का बेहतरीन कंटेंट आ रहा है। आप लोग यदि सभी वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लें, उसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा nvs Hindi 2024 करके और nvs computer 2024 करके प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें ऑल टू ऑल वीडियो अवेलेबल है, आप लोग देख सकते हैं। और अभी आपके एग्जाम तक बेहतरीन कंटेंट आते रहेगा जो आपको इस एग्जाम में अच्छा खासा हेल्प करेगा। ओके, और इसके अलावा जीके का टेस्ट सीरीज भी आपको दे रहे हैं, तो आप लोग टेस्ट सीरीज भी बनाते रहें, आपको एक आइडिया लगेगा कि आप जीके जीएस करंट अफेयर्स कितना पढ़ते हैं, आप कितने पानी में हैं और आप एग्जाम में कितना स्कोर कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आज ये कंप्यूटर का छठा वीडियो है। आप लोग यदि पहले वाला ऑल टू ऑल वीडियो नहीं देखें तो देख लें, आपको इनपुट आउटपुट अच्छे से बता दिए हैं, आपको प्रैक्टिस भी करवाए हैं, आपको एमएस ऑफिस का बेसिक बता चुके हैं और उस पर कुछ क्वेश्चन भी करवा दिए हैं और उसी सीक्वेंस में आपको जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको इस वीडियो में करवाएंगे, तो आप लोग लास्ट तक देखें और आप लोग रिपीट करके देखते रहेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपका प्रैक्टिस होता रहेगा और आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा और प्रिपरेशन भी अच्छा खासा होगा। ओके दोस्तों, आपको एमएस ऑफिस से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवाएंगे, खासकर एमएस वर्ड और एमएस एक्सेल से, और एमएस एक्सेल का फॉर्मूला सब होता है वो भी आपको करवाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्मूला आपको बताएंगे। और आप लोग भी ये कोशिश करें कि एमएस ऑफिस पे कम से कम प्रैक्टिकल कर लें एमएस वर्ड और एमएस एक्सेल। ओके, उसका हर एक ऑप्शन को आप देखें, यूज करें तो आपके लिए अच्छा होगा। और आप एमएस एक्सेल का फॉर्मूला यूज करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा, आप थोड़ा सा प्रैक्टिकल कर लेंगे तो आप ज़्यादा सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। ओके तो दोस्तों चलिए हम लोग ये कंप्यूटर का छठा वीडियो अच्छा से देख लेते हैं। यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आप अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके दोस्तों, क्वेश्चन बाइलिंगुअल दिए हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। जिन दोस्तों को हिंदी में दिक्कत हो रही होगी वो लोग इंग्लिश देख लें। ओके दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के वर्ड प्रोग्राम में रिप्लेस ऑप्शन उपलब्ध है, यानी कि रिप्लेस जो ऑप्शन रहेगा वो आपको कहाँ पे मिलेगा, किस मेन्यू में मिलेगा, तो ये एडिट मेन्यू में मिल जाएगा, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। और इसके लिए शॉर्टकट भी आता है, आप लोग फाइंड रिप्लेस कैसे ढूंढ सकते हैं, शॉर्टकट भी आता है, वो भी आपको बताएंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा एमएस ऑफिस का शॉर्टकट की आपको करवा देंगे, जिससे आपको एग्जाम में अच्छा खासा हेल्प होगा। ओके दोस्तों, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या है दोस्तों, वह टेक्स्ट जो पेज के बॉटम में प्रिंट होता है कहलाता है, क्या कहलाता है? तो दोस्तों आप लोग देखते होंगे कि आप लोग जो डॉक्यूमेंट में काम कर रहे होंगे, यदि आप हेडर और फुटर ऑप्शन को यदि आप उसको लागू करेंगे तो ऊपर में जो सब दिखेगा हर एक पेज पे उसको कहते हैं हेडर। ओके, और जो नीचे में दिखेगा सभी पेज पे उसको कहते हैं फुटर। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। उसी के बारे में यह कह रहा है कि वह टेक्स्ट जो पेज के बॉटम में प्रिंट होता है कहलाता है, क्या कहलाता है? तो वो फुटर कहलाता है। आप लोग ऐसे ध्यान में रखिएगा, जो बॉटम में होगा, नीचे होगा, यानी कि फुट पे होगा, पाँव पे होगा, उसको कहेंगे फुटर, और जो ऊपर रहेगा उसको कहेंगे हेडर, है ना। जो ऊपर लिखा रहता है वो हेडर, जो रहेगा नीचे वो फुटर। ओके, चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। तीन नंबर क्या है, किसी डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज पर शीर्षक, पेज नंबर जैसी सूचना डालने के लिए प्रयोग किया जाता है। आपको किसी डॉक्यूमेंट में सभी पेज पे पेज नंबर चाहिए, कोई शीर्षक चाहिए जो सभी पेज पे हो, उसके लिए आप किसका प्रयोग करेंगे, तो हेडर और फुटर का। ओके, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। आप हेडर में और फुटर में आप फिट कर देंगे कि हेडर में हमको दिखना चाहिए ये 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 शीर्षक, तो वो सभी पेज पे दिखेगा। फुटर में फिट कर देंगे कि हमको ये पेज नंबर दिखना चाहिए सब पे, एक दो तीन चार पाँच करके, तो सब पे पेज नंबर दिखेगा। ओके, तो ऐसे करके आप लोग सेट कर सकते हैं। समझ में आ गया। और ये सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार। चौथा नंबर क्या है दोस्तों, वर्ड प्रोग्राम की वह विशेषता जो स्पेलिंग आदि की सामान्य त्रुटियों का स्वतः पता लगाकर उसे ठीक कर लेता है। दोस्तों आप देखते होंगे एमएस वर्ड में जब आप टाइप करते होंगे, कुछ लिखते होंगे, तो कोई वर्ड में स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता होगा। आप जब स्पेस लगाते होंगे, स्पेस बार, उसके बाद वो जो गलत स्पेलिंग आप लिखे हैं वो अपने आप ठीक हो जाता है, ऐसा आप लोग देखते होंगे। तो वो कैसे होता है, तो वो इस तरह से होता है दोस्तों, जब ऑटो करेक्ट ऑप्शन एक्टिव रहता है, इनेबल रहता है, तो उस स्थिति में क्या होता है कि अपने आप ठीक हो जाता है। ओके, हाँ, तो यह क्वेश्चन यही कह रहा था कि जो स्पेलिंग आदि त्रुटियां होती है वह अपने आप जो ठीक हो जाती है वो किसके कारण, तो ऑटो करेक्ट ऑप्शन के कारण। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। पाँच नंबर क्या है दोस्तों, वर्ड रैप की विशेषता है कि यह, यानी कि वर्ड रैप जो होता है इसका खासियत क्या है। तो दोस्तों इसका खासियत ये है कि आवश्यकता पड़ने पर टेक्स्ट को अगली लाइन में स्वतः भेज देता है। दोस्तों आप लोग देखते होंगे जब टाइप करते होंगे तो जब लाइन यहाँ पे आता होगा लास्ट में, तो अपने आप कर्सर फिर से यहाँ से स्टार्ट हो जाता होगा, है ना। आपको इंटर की प्रेस करने का आवश्यकता नहीं होता है, दूसरी लाइन में स्वतः कर्सर आ जाता है। तो वो किसके कारण होता है, तो वो इसी वर्ड रैप के कारण होता है। ओके, हाँ, यही वर्ड रैप की विशेषता है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः। छठा नंबर क्या है दोस्तों, किसी पेज के मार्जिन और टेक्स्ट के बीच का स्थान कहलाता है। आप लोग देखते होंगे कि इधर मार्जिन रहता है ना, इतना स्पेस छोड़ा गया है और उसके बाद टेक्स्ट जो इधर लिखा रहता है, तो यही जो स्पेस होता है इस स्पेस को क्या कहा जाता है, तो इस स्पेस को इंडेंट कहा जाता है। आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। आपसे ये एग्जाम में पूछा जाता है कि इंडेंट क्या होता है, तो इंडेंट किसी पेज के मार्जिन और टेक्स्ट के बीच का स्थान होता है। आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात। सात नंबर क्या है दोस्तों, किसी डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट की लाइनों के बीच वर्टिकल स्पेस की मात्रा कहलाती है। क्या कहलाती है? टेक्स्ट के लाइनों के बीच जो ये स्पेस होता है दोस्तों, इसको क्या कहते हैं, तो इसको लाइन स्पेसिंग कहते हैं। आप लोग अच्छा से ध्यान में रखें। और आप लोग इस स्पेस को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो भी ऑप्शन होता है। ओके, हाँ, आप लोग लाइन स्पेस को ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, जितना आप चाहें उतना रख सकते हैं। ओके, हाँ, आठ नंबर क्या है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कंट्रोल जेड कमांड प्रयुक्त होती है किसके लिए? तो अंडू के लिए। और कंट्रोल प्लस वाई किसके लिए? रिडू के लिए, है ना। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। और अंडू रिडू क्या होता है पहले आपको बहुत समझा चुके हैं। नौ नंबर क्या है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कंट्रोल प्लस एन कमांड मतलब इसका क्या काम होता है? तो नया दस्तावेज खोलना, है ना। आप कंट्रोल प्लस एन से नया डॉक्यूमेंट ओपन कर सकते हैं। ओके, चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस। दसवां नंबर क्या है दोस्तों, टूल बार पर कौन सा कमांड डॉक्यूमेंट को वेब पेज के रूप में दिखाता है? आप किसी डॉक्यूमेंट को वेब पेज के रूप में देखना चाहते हैं तो वो वेब लेआउट व्यू में दिखाई देगा। यदि आपको कोई डॉक्यूमेंट को वेब पेज के रूप में देखना है तो आप लोग वेब लेआउट व्यू देख सकते हैं। ओके, चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह नंबर क्या है दोस्तों, जब किसी सूचना को डॉक्यूमेंट से कट या कॉपी किया जाता है तो उसे अस्थायी तौर पर रखा जाता है। कहाँ? आप जब कोई टेक्स्ट को या फिर पूरा डॉक्यूमेंट को कट करते हैं या फिर कॉपी करते हैं तो वो जो स्टोर रहती है एक तत्काल के रूप में कहाँ रहती है स्टोर? तो वो क्लिप बोर्ड में रहती है। आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। बारह नंबर क्या है दोस्तों, सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट के सभी अक्षरों को कैपिटल लेटर में बदलने के लिए चेंज केस डायलॉग बॉक्स में बटन दबाएं। क्या दबाएं? मान लीजिए कि आप इसको सेलेक्ट कर ली, ओके, और आप चाहते हैं कि ऑल टू ऑल जो है ये लेटर वो कैपिटल हो जाए, तो आपको अपर केस दबाना पड़ेगा, आपको अपर केस बटन दबाना पड़ेगा। समझ में आ गया? मान लीजिए कि कोई वर्ड या फिर लाइन कैपिटल अक्षर में लिखा हुआ है, आप चाहते हैं कि उसको स्मॉल लेटर में करना, तो आप दबाएं लोअर केस, ओके, तो वो फिर स्मॉल लेटर में हो जाएगा। समझ में आ गया? तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्या है दोस्तों, किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में फाइंड विंडो खोलने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट है, तो वो कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है दोस्तों, एफ फाइव। ओके, मान लीजिए कि आप डॉक्यूमेंट में कुछ खोजना चाह रहे हैं तो आप सीधा एफ फाइव दबाएं, जो ऊपर में फंक्शन की होता है उसमें आप एफ फाइव दबाएं, सीधा फाइंड का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा, फाइंड और रिप्लेस का। ओके, हाँ, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। और एक बात को आप लोग ध्यान में रखेंगे, आपसे जब ये पूछे कि किसी विंडो को रिफ्रेश करने के लिए कौन सा की का इस्तेमाल किया जाता है, तो एफ फाइव का ही इस्तेमाल किया जाता है। ये कैसे काम करता है दोस्तों, आप जब कंप्यूटर को ऑन करते हैं, आप कंप्यूटर को रिफ्रेश करने के लिए एफ फाइव की का प्रयोग करते हैं। एफ फाइव की आप लोग बहुत बार दबा दें तो उससे क्या होता है कि कंप्यूटर रिफ्रेश हो जाता है। आपसे ये पूछे कि विंडोज को रिफ्रेश करने के लिए कौन सा की दबाना पड़ेगा, तो एफ फाइव। ओके, और आपसे ये पूछे कि एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट को फाइंड या फिर रिप्लेस करने के लिए कौन सा की दबाना पड़ेगा, तो वो भी एफ फाइव। ओके, हाँ, दोनों दो अलग अलग बातें हैं, क्वेश्चन पूछने का तरीका भी अलग अलग है, लेकिन दोनों का आंसर सेम होगा। ओके, समझ में आ गया। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह।
चौदह नंबर क्या दोस्तों, किसी डॉक्यूमेंट में पेज का ऊपरी हिस्सा टॉप कहलाता है। आपको जैसा कि समझाए हैं, ऊपरी हिस्सा हेडर, निचली हिस्सा फुटर। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्या है दोस्तों, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी शब्द के नीचे लाल लहर का निशान दर्शाता है, यानी कि आप जब कुछ टाइप करते होंगे तो लाल जो आ जाता होगा वर्ड के नीचे, उसका अर्थ है कि स्पेलिंग मिस्टेक है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह नंबर क्या है दोस्तों, किसी डॉक्यूमेंट में कोई पैराग्राफ, वाक्य या शब्द डिलीट करने के लिए प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करेंगे? मान लीजिए कि आपको इसको डिलीट करना है तो इसको आप पहले सेलेक्ट कर लेंगे, यानी कि हाईलाइट कर लेंगे, उसके बाद आप डिलीट की का प्रयोग करेंगे तो ये हट जाएगा। मान लीजिए कि आपको ये पूरा लाइन यहाँ से यहाँ तक हटाना है तो आप यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट कर लें, उसके बाद मार दें डिलीट, हट जाएगा। समझ में आ गया? हाँ, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह नंबर क्या है दोस्तों, वर्ड डॉक्यूमेंट में पेज ब्रेक इंसर्ट करने के लिए विकल्प है, यानी कि आपको पेज ब्रेक यदि इंसर्ट करना है वर्ड में तो आप किसका प्रयोग करेंगे, तो इंसर्ट पेज ब्रेक का या फिर कंट्रोल प्लस इंटर का, तो फिर पेज ब्रेक इंसर्ट हो जाएगा। ओके, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। तो आपसे कहीं ये पूछे कि इंसर्ट पेज ब्रेक के लिए शॉर्टकट की, तो कंट्रोल प्लस इंटर। ओके, चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह नंबर क्या है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसी शब्द को माउस द्वारा सेलेक्ट करने के लिए उसे क्लिक किया जाता है। कितनी बार? दो बार। मान लीजिए कि आपको माइक्रोसॉफ्ट को सेलेक्ट करना है तो आप यहाँ पे कर्सर लाएंगे, दो बार आप लगातार क्लिक कर दें तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया? हाँ, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है दोस्तों, समग्र डॉक्यूमेंट को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। मान लीजिए कि अभी आप एक डॉक्यूमेंट पे काम कर रहे हैं, उसमें पाँच पेज है, छः पेज है, दस पेज है, सौ पेज है, जो रहे सभी पेज को सेलेक्ट करने के लिए control plus A, all to all select हो जाएगा। समझ में आ गया? हाँ, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। और आपसे ये भी पूछा जाता है कि कंट्रोल प्लस ए का प्रयोग क्यों किया जाता है, तो सेलेक्ट ऑल के लिए। तो समझ में आ गया? चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। बीस नंबर क्या है दोस्तों, वर्ड प्रोसेसिंग में सेलेक्ट किए गए किसी पैराग्राफ या आइटम को एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने का सबसे सही तरीका है। मान लीजिए कि आप इसको यहाँ से हटाना चाहते हैं और इसको यहाँ पे आप लाना चाहते हैं, तो इसके लिए जो सबसे आसान तरीका है, इसको आप सेलेक्ट कर लें और कंट्रोल प्लस एक्स कर दें, यानी कि कट हो जाएगा। और आप यहाँ पे कर्सर ला के कंट्रोल प्लस भी कर दें तो यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। तो सबसे आसान तरीका यही है, किसी भी पैराग्राफ, आइटम, डॉक्यूमेंट कुछ भी आपको लाना है एक जगह से दूसरे जगह, तो कट एंड पेस्ट। ओके, हाँ, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस नंबर क्या है दोस्तों, किसी डॉक्यूमेंट को उसके मूल स्थान से डिलीट किए बिना दूसरे स्थान पर ले जाना कहलाता है। आप चाहते हैं कि ये यहाँ भी रहे और इसको कॉपी करके यहाँ भी ला ले, दोनों जगह रहे, तो उसको कहा जाता है कॉपी एंड पेस्ट। मतलब आप इसको डिलीट करना नहीं चाहते, ये यहाँ भी रहे, तो आपको तब क्या करना पड़ेगा, कॉपी करना पड़ेगा। कॉपी के लिए कंट्रोल प्लस सी और पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस भी। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। बाईस नंबर क्या है दोस्तों, यदि आप किसी फाइल को कॉपी और पेस्ट करते हैं तो क्या होता है, यह मूल फाइल में कोई परिवर्तन नहीं होता है और एक नई फाइल क्रिएट हो जाती है ना। आप जब कॉपी और पेस्ट करते हैं तो जो मेन फाइल है वो तो वैसा ही रहेगा, एक नया फाइल ओपन हो जाएगा और आप उसको पाँच जगह, दस जगह, बीस जगह, जितने जगह पेस्ट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। उससे आप जितना डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं उतना आप बना सकते हैं। समझ में आ गया? हाँ, तो आप जब कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं, कट करते हैं तो वो सब स्टोर कहाँ पे रहती है, क्लिप बोर्ड में, है ना। तो आप लोग अच्छा से ध्यान रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस नंबर क्या है दोस्तों, एमएस ऑफिस प्रोग्राम में कॉपी किए गए कंटेंट को डॉक्यूमेंट में पेस्ट करने के लिए कीबोर्ड कमांड है, साफ सिंपल कंट्रोल प्लस भी, पेस्ट करने के लिए, है ना। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस। चौबीस नंबर क्या है दोस्तों, विंडोज प्रोग्राम में कट या कॉपी की गई वस्तु को प्रयोग से पूर्व रखा जाता है, यानी कि आप यदि कट करते हैं, कॉपी करते हैं तो जो स्टोर रहती है कहाँ पे रहती है, क्लिप बोर्ड में, है ना। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस। ये क्या है दोस्तों, जैसे ही आप डॉक्यूमेंट, ग्राफ या पिक्चर बनाते हैं आपका कंप्यूटर डाटा को होल्ड करता है। कहाँ पे स्टोर होता है, वो क्लिप बोर्ड में स्टोर रहता है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। समझ में आ गया दोस्तों। तो ये टोटल पच्चीस क्वेश्चन था। आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दें। आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस करंट अफेयर्स का जो भी वीडियो आ रहा है आप लोग देखते रहें। एग्जाम तक ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट देने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।